निर्मला सिता रामन जी को और उनकी पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूं। बजेट में जिन नए रिफॉर्म्स का एलान किया गया है, वो अर्थव्यवस्ता को गती देने, देश के प्रत्यक नागरिक को आर्थिक रुप से ससक्त करने और इस दसक में अर्थव्यवस्ता की नीव को मजबूत करने का और गती देने का काम करेंगे। रोजगार के प्रमुक्षेत्र होते हैं एग्रिकल्चर, इंफरस्रक्चर, टेक्स्टाइल और टेक्नोलोजी। एम्प्लोइमेंट जनरेशन को बढ़ाने के लिए इन चारों पर इस बजेट में बहुत जोर दिया गया है। किसान की आयद दोगुनी हो, इसके प्रयासों के साथ ही सोला एक्षन पॉइंक्स बनाए गए हैं जो ग्रामिन ख्षेत्र में रोजगार को बढ़ाने का काम करेंगे। बजेट में क्रिशिक खेत्र के लिए इंटीग्रेटेड एप्रोच अपनाई गई हैं जिससे परामपरागत तोर तरीकों के साथ ही होटिकल्चर, फिशरीज, एनिबल हस्बंडरी ऐसे खेत्रों में बैल्व एडिशन बढ़ेगा और इससे भी नवजवानों के लिए ब्लू एकानामी के अंतरगत युवाओं को फिस्ट प्रोसेसिंग और मार्केटिंग छित्र में भी नए अवसर मिलेंगे। टेक्निकल टेक्स्टाइल के लिए नए मिशन की गोश्णा हुई हैं। मैन मेड फाइबर को भारत में प्रोडूस करने के लिए उसके रो मोट्यूरल के ड्यूटी स्ट्रक्चर में रिफॉर्म किया गया है। इस रिफॉर्म की पिछले तीन दसकों से मांग हो रही थी। आईश्वान भारत योजना ने देश के हेल्थ सेक्टर को नया विस्तार दिया है। इस सेक्टर में हुमन रिसोर्स उसके डेवलप्मेंट डॉक्टर हो, नर्स हो, एटेंडेंट हो। इसके साथ ही मेडिकल डिवाइस मेनिफेक्टिन का बहुत बड़ा स्कोप बना है। इसे बढ़ाने के लिए सरकार द्वारा अनेक नए निर्णे लिए गए हैं। टेक्नलोजी के एक शेत्र में एंप्लोमेंट जनरेशन को बढ़ावा देने के लिए इस बजेट में हमने अनेक योजनाबद रूप तरीके से प्रयास किये हैं। नए स्मार्ट सिटीज हो, इलेक्ट्रानिक मैनुफैक्टरिंग हो, डेटा सेंटर पार्स हो, बायो टेक्नलोजी और कांटम टेक्नलोजी जैसे खेत्रों के लिए आवस्चे जो भी पॉलिस इनिसिटिव लेने चाहिए वो लिए गये हैं। इसके द्वारा भारत ग्लोबल वैली चेन का एक अभिन्न अंग बनने की तरफ मजबूती से आगे बढ़ेगा। बजेट में युवाओं के स्किल डेवलेप्मेंट को लेकर भी इस बात पर बल दिया गया है कि जिस प्रकार के आधुनिक भारत के निर्मान में जो जो स्किल की ज़रुद है उस फोकस को बल दिया जाएगा। और स्किल में भी एरिया को फोकस करने के कॉमिनेशन पर बल दिया जाएगा। जैसे डिग्री कोर्सेज में, एंट्रप्रिनर्शिप, लोकल बॉडिज में, इंट्रन्शिप और अनलाइन डिग्री कोर्सेज की भी व्यवस्ता का एलान किया गया है। बारत से जो युवा नोक्री के लिए विदेश जाना चाहते हैं, उनके लिए ब्रीज कोर्सेज की व्यवस्ता भी की जा रही है। एक्सपोर्ट और MSME सेक्टर एंप्लोईमेंट जनरेशन को ड्राइव करता है। बजेट में एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए अनेक नई गोशनाओं के साथ साथ हर डिस्टिक को एक्सपोर्ट हब बनाने की दिशा में एक बहुत बड़ा महत्वा कांच्छी योजना का इसमें निरने लिया गया है। छोटे उद्यमों की फाइनांसिंग के लिए भी कई नई पहल हुई है। आदुनिक भारत के लिए आदुनिक इंफास्ट्रक्टर का बहुत ही महत्व है। इंफास्ट्रक्टर का खेत्र भी एंप्लोइमेंट जनरेशन का बहुत बड़ा अधार होता है। यह सब कोई जानते हैं। सो लाग करोर रुपिये से पैंसट सो प्रोजेक्स का निर्मान बड़े पैमाने पर रोजगार के अवसर तो बढ़ाएगा। देश के विकास के हर क्षेत्र को वो एक नई ताकत देगा। नेशनल लोजिस्टिक पॉलिसी से भी व्यापार, कारोबार और रोजगार तीनों क्षेत्रों को लाब होगा। देश में सो एरपोर्ट विक्सित करने का लक्ष सामान्य मानवी की हवाई उडाइन को नहीं उचाई देगा। भारत के परेटरन सेक्टर के लिए ये इन्फा सेक्टर बहुत आवशक है। और टूरिजम से कम पुझी निवेश से अधीक रोजगार की अधीक इन्कम जनरेशन की संभावनाय होती है। इन्फा स्ट्रक्चर के शेत्र में हम स्टार्ट अप्स के जरिये और प्रोजेक्ट डेवलप्मेंट के जरिये युवा उर्जा को नई ताकत देंगे। टैक्स स्ट्रक्चर में मुलभूत बढ़लाओं के कारण भारत में अनेक स्ट्रस में वेल्यू एडिशन की संभावना भी बढ़ेगी। एंप्लॉयमेंट के लिए इन्वेस्टमेंट सबसे बड़ी आवशक्ता होती है। और प्रमुक ड्रावर होता है। इस दिशा में कुछ एत्याजिक कदम उठाए गए है। बॉर्ण मार्केट को मजबूत करने के लिए और इन्फर स्ट्रक्चर की लॉंग टर्म फाइनसिंग के लिए प्रबंद किये जा रहे हैं। डिविडेंट डिस्टिबिशन टैक्स डीडीटी उसको हटाने के कारण कंपनियों के हाथ में पचीस हजार करोड रुप्या आएंगे जो उनको आगे इन्वेस्टमेंट करने में मदद करेंगे। बाहर के निवेश को भारत में आकरशित करने के लिए विभिन टैक्स कंसेशन भी इस बजेट में दिये गए हैं। स्टार्ट अप्स और रियल एस्टेट के लिए भी टैक्स बेनिफिट दिये गए हैं। यह सभी फैसले अर्थ ववस्ता को तेजगती से बढ़ाने और इसके जरिये युवाओं को रोजगार के नए अफसर उपलब्द कराएंगे। अब हम इंकम टैक्स की ववस्ता में विवाद से विजवाद के सफर पर चल पड़े हैं। हमारे कंपनी कानुनों में जो भी कुछ सिविल नेचर की गलतियां होती हैं। और उसमें कई सानों से क्रिमिनल एलिमेंट है। एक प्रकार से परेशानी का कानुन है सामन्य नागरी को। उन्हें अब डी क्रिमिनलाइज करने का एक बहुत बड़ा फैसला किया गया है। इसके साथ साथ टैक्स पेर चार्टर के द्वारा टैक्स पेर के अधिकारों को सपस्ट किया जाएगा। दुनिया में शायद बहुत कम देश हैं जहां पर टैक्स पेर चार्टर की कलपना की गई है। भारत आज एक प्रगतिशिल कदम उठा रहा है। MSME से जुड़े छोटे उद्दमियों पर हमारी सरकार ने हमेशा भरोसा किया है। हम नागरी कोंपर विश्वास करने माली सरकार है। अब पांच करोड रुपिये तक के टर्न ओवर पर ऑडिट की आवशक्ता नहीं होगी। चार्टर एकाउंटर के सर्टिपिकेट की जरुत नहीं पड़ेगी। पहले ये सीमा एक करोड रुपिये तक ही थी अब इसे पांच करोड कर दिया गया है। एक और पड़ा फैस्टला डिपोजिटर्स इंशॉन्स को लेकर हुआ है। बैंकों में और ये खास करके मद्यमबर के लिए होता है। निम्न मद्यमबर के लिए होता है। वो अपने जीवन की पूंची को बचाके रखता है। और कभी संकर में पढ़ जाता है। बैंकों में उनका पैसा सुरक्षित है। ये विश्वाद दिलाने के लिए। अब डिपोजिट इंशॉन्स की सीमा एक लाख रुपिये से बढ़ा कर पांच लाख रुपिये कर दी गई है। मतलब की एक प्रकार से जो छोटे डिपोजिटर्स होते हैं, 98-99% लोग इससे सुरक्षित हो जाएंगे। minimum government, maximum governance की commitment को इस budget ने और मजबूत किया है। faceless appeal का प्रावधान, direct tax का नया और सरल स्ट्रक्चर, disinvestment पर जोड, auto enrollment के जरिये universal pension का प्रावधान, unified procurement system की और बढ़ना, ये कुछ ऐसे कदम है जो लोगों की जिंदिगी मेंसे सरकार को कम करेंगे, नागरीकों की शक्ति बढ़ाएंगे, समाज ताकतवर होगा और उनकी ease of living को, ease of living के हमारे मकसद को कई कदम आगे ले जाएगा। maximum governance की दिशा में एक लाख ग्राम पंचायतों में अंगनवाडी, school, health और wellness center, एवं police station को brown band connectivity से जोड़ना एक एहत्यासिक शुरवात होगी। और इसके दूर सुदूर के छोटे गावों में भी long distance education के द्वारा गरीब से गरीब बच्चे को, आदिवासी बच्चे को, दलित बच्चे को अच्छे से अच्छी सिक्षा देना संभव होगा। आज सरकारी नोकरी के लिए युवाओं को कई अलग-अलग परिशाय देनी होती हैं। अनलाइन और वो भी district में common exam के जरिये नियुक्ता की जाएगी, एक ही exam होगी, बैंक वाला भी उसका उप्योग कर सकता है, रेलेवे वाला भी उप्योग कर सकता है, सरकारी अन्य विभाग भी उप्योग कर सकते हैं। इसके करण युवकों को बार-बार अपना समय इस काम में नहीं लगाना होगा। किसानों के लिए अपने उत्पादों को सही तरह से मार्केट कमने और ट्रांस्पोर्ट के लिए किसान रेल और कुशी उडान के द्वारा नई व्यवस्ता बनाई जाएगी। मुझे विश्वास है कि ये बजेट इनकम और इन्वेस्टमेंट को बढ़ाएगा। डिमांड और कंजम्शन को बढ़ाएगा। फाइनेंशल सिस्टम और क्रेडिक फ्लो में नई स्पूर्ति लाएगा। ये बजेट देश की वर्तमान आवश्रक्ताओं के साथ ही इस दसक में बविश्व की आपेक्षाओं की भी पूर्ति करेगा। मैं एक बार फिर देश को निर्मलाजी को और वित्रमंत्राले की टीम को इस बजेट के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।